हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज का जो टॉपिक है उसका नाम है blood supply of heart. Heart में कैसे ब्लड सप्लाई होता है, तो इसमें आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ जान लीजिए, जो मेनली ब्लड वेसल होता है ना, वो फिलअप होता है सिस्टोलिक के समय। सिस्टोलिक कहने का क्या मतलब है? जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है, लेकिन सिर्फ एक वेसल को छोड़ के, उसका नाम है कोरोनरी वेसल। ये कोरोनरी वेसल किसको ब्लड सप्लाई करता है? तो ये ब्लड सप्लाई करता है हार्ट को। ये फील होता है ड्यूरिंग डायस्टोलिक। ठीक है, चलिए अब आते हैं ब्लड सप्लाई में। तो सबसे पहले हम अरोता का एक क्रॉस सेक्शन लेंगे, तो उसमें तीन वल्व देखेंगे। तीनों वल्व से एक साइनस निकलेगा। ये हो जाएगा एंटीरियर एरोटिक साइनस, जो मेनली राइट कोरोनरी साइनस को डेवलप करता है। और राइट कोरोनरी साइनस से क्या निकलता है? राइट कोरोनरी आर्टरी। ये है लेफ्ट पोस्टीरियर साइनस या लेफ्ट पोस्टीरियर एरोटिक साइनस, जो मेनली गिव राइज देता है लेफ्ट कोरोनरी साइनस को। और ये जो राइट पोस्टीरियर एरोटिक साइनस है, ये मेनली किसी भी आर्टरी को गिव राइज नहीं देता है, इसलिए इसको कहते हैं नॉन कोरोनरी साइनस। ठीक है, अब क्या होता है, मेनली जो हमारा राइट कोरोनरी आर्टरी है ना, सबसे पहले एंटीरियर एरोटिक साइनस के बारे में बात करते हैं। ठीक है, तो ये जो राइट कोरोनरी आर्टरी है ये कैसे आता है? तो ये एंटीरियर वेंट्रिकुलर ग्रुप से नीचे की ओर मूव करता है। तो ये दो सेगमेंट पे डिवाइड हो जाता है, segment one, segment two. Segment one में वो सप्लाई करता है या ड्रेन करता है ब्लड को एंटीरियर पार्ट ऑफ हार्ट में, राइट साइड। ठीक है, और जो सेगमेंट टू है वो सप्लाई करता है पोस्टीरियर पार्ट में, किधर? राइट साइड। ठीक है, चलिए अब आते हैं branches of first segment of artery. जो फर्स्ट सेगमेंट है ना, वो वेंट्रिकल को भी प्रोवाइड करेगा ब्लड और आर्टरी को भी। तो सबसे पहले हम वेंट्रिकल में देखते हैं। तो जो सबसे पहला ब्रांच होता है, जो मेन ब्रांच होता है, उसको कहते हैं वेंट्रिकल रेमी। ये क्या करता है? ब्लड सप्लाई करवाता है राइट वेंट्रिकल में। ठीक है, अब ये क्या करता है, जब ये इनफंडिबुलम में पहुंचता है पल्मोनरी ट्रंक के नीचे, तो इसको दूसरा आर्टरी का नाम दिया गया, उसका नाम है right conus artery. Right conus artery क्या है अगर कोई पूछे तो कहना ऐसा वेंट्रिकल रेमी का पहला ब्रांच जो सप्लाई करता है इनफंडिबुलम ऑफ राइट वेंट्रिकल। और ये इनफंडिबुलम ऑफ राइट वेंट्रिकल पाया कहाँ जाता है? तो पल्मोनरी ट्रंक में। ठीक है, अब जो ये कह रहा है कि अब ये कहता है ना, इसमें से एक जो ब्रांच होता है वो मार्जिन की तरफ से चलता है। मार्जिन कहने का क्या मतलब है, मान लीजिए ये आर्टरी है, ये वेंट्रिकल है, मार्जिन की तरफ से चलता है, इसलिए इसको मार्जिनल आर्टरी भी कहते हैं या एक्यूट मार्जिनल आर्टरी कहते हैं। ये लंबा होता है और इंफीरियर बॉर्डर के अलोंग चलता है। कहाँ? इंफीरियर बॉर्डर के अलोंग, इसके अलोंग चलता है, ठीक है। यहाँ तक समझने में प्रॉब्लम नहीं है। अब जो थर्ड है वो है आर्टेरियल ब्रांच। हमने अब वेंट्रिकल ब्रांच पर लिया, अब जो आर्टेरियल ब्रांच है वो मेनली एसए नोड को क्या करता है, ब्लड ड्रेन करता है। किस आर्टरी के थ्रू? एसए नोडल आर्टरी के थ्रू, ठीक है। क्या? एसए नोडल आर्टरी, ठीक है। अब आते हैं branches of second segment artery. तो सेकेंड सेगमेंट आर्टरी कहाँ चला जाएगा? पोस्टीरियर साइड चला जाएगा। तो राइट पोस्टीरियर वेंट्रिकुलर आर्टरी, ये तो समझ में आ गया। मतलब कि जो फर्स्ट सेगमेंट है वो एंटीरियर पाथ को देता है, सेकेंड सेगमेंट पोस्टीरियर पाथ को देता है, ठीक है। अब जो है सेकेंड जो ब्रांच है उसका नाम है पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ब्रांच। मतलब ये दो वेंट्रिकुलर के बीच में जो सेगमेंट रहता है ना, उसको ये क्या करता है, ब्लड ड्रेन करता है। मतलब कि राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल दोनों को किसके थ्रू, तो पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकल ग्रुप के थ्रू, ठीक है। मेनली एवी नोड किसके द्वारा किया जाता है, राइट कोरोनरी आर्टरी। तो हम एक बात कह सकते हैं एसए नोड और एवी नोड दोनों किसके द्वारा ड्रेन किया जाता है, राइट कोरोनरी आर्टरी के थ्रू, ठीक है। यहाँ तक समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब जो पोस्टीरियर आर्टरी, अब तो वेंट्रिकल का समझ गए, अब आर्टेरियल पाथ, तो ये मेनली सप्लाई करता है दोनों राइट और लेफ्ट एट्रियम को। कौन? तो पोस्टीरियर आर्टेरियल ब्रांचेज, ठीक है। यहाँ तक समझने में प्रॉब्लम नहीं है। अब आते हैं लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी से में, जो मेनली पोस्टीरियर लेफ्ट पोस्टीरियर से डेराइव होता है, लेफ्ट पोस्टीरियर साइनस से डेराइव होता है, ठीक है। तो ये जो लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी है वो एराइज होगा लेफ्ट पोस्टीरियर एरोटिक साइनस से, ठीक है, इसलिए इसको लेफ्ट कोरोनरी साइनस भी कहा जाता है। इसका जो डिसेंडिंग होता है ना, मतलब देखिए ये हार्ट है, ये हमारा ये जो डिसेंडिंग पाथ होता है ना वो बहुत ही ज़्यादा छोटा होता है, लेकिन ये इसका जो ये डायमीटर है वो बड़ा ज़्यादा होता है as compare to राइट कोरोनरी आर्टरी। तो अगर कोई पूछेगा जो इसका मेन डिसेंडिंग पाथ है वो उसका साइज क्या होता है, उसका साइज राइट से छोटा होता है लेकिन डायमीटर ज़्यादा होता है। ठीक है, यहाँ तक समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये पाया कहाँ जाता है left coronary artery? Pulmonary trunk और लेफ्ट ऑरिकल के बीच में। ठीक है, लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी बहुत शॉर्ट होता है, लेकिन कैलिबर की बात किया जाए तो उसका साइज क्या होता है, लार्जर होता है। Left lumen of left coronary artery is larger than right coronary artery. यहाँ तक समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए अब जो इसका फर्स्ट ब्रांच है वो कहाँ पे रन कर रहा है, तो अंटीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ग्रुप के तरफ, इसलिए इसका क्या नाम रखा गया है, एंटीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ब्रांच या लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग। जो लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग होता है ना, वो इसका साइज बहुत कम होता है, ये तो पहले ही बताया। और जो सेकंड ब्रांच है वो रन कर रहा है एंटीरियर वेंट्रिकुलर ग्रुप के अलोंग, जिसको हम क्या कहते हैं, सरकमफ्लेक्स आर्टरी। इसी से एक निकलता है सरकमफ्लेक्स आर्टरी। ठीक है, तो अब चलिए ब्रांचेस देखते हैं लेफ्ट डिसेंडिंग आर्टरी का। जो लेफ्ट डिसेंडिंग आर्टरी है ना, इसके मेनली राइट और लेफ्ट वेंट्रिकुलर रेमी होता है और दूसरा डायगोनल आर्टरी होता है। अब डायगोनल आर्टरी कहने का क्या मतलब है, तो एक तरफ तो सरकमफ्लेक्स है, दूसरी तरफ क्या है, लैड, लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग। उसको बीच से इक्वली जो डिवाइड करके निकलता है आर्टरी, उसको डायगोनल आर्टरी कहते हैं। और ये स्ट्रक्चर को क्या कहा जाता है, ट्राइफुर्केशन भी कहा जाता है लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी का। ये क्वेश्चन आ सकता है कि लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी का ट्राइफुर्केशन क्या है, तो एक तरफ सरकमफ्लेक्स, एक तरफ एलएडी और बीच में डायगोनल आर्टरी। ठीक है, अब जो इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम है वो सप्लाई होता है राइट और लेफ्ट दोनों के द्वारा। तो मेनली देखते हैं कैसे, तो ये जो लेफ्ट डिसेंडिंग सप्लाई है वो करता है two third of anterior superior portion of septum. देखिए पहले सेप्टम बनाती हूँ, जैसे ये हमारा क्या है, आर्टरी और वेंट्रिकल है, तो ये, ये इसको सप्लाई करना है ना। ठीक है, तो क्या कह रहा है, लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी का जो लेफ्ट डिसेंडिंग आर्टरी है वो सप्लाई करता है एंटीरियर टू थर्ड, माने दो थर्ड क्या करता है, सप्लाई करता है किसके द्वारा, तो लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी के लेफ्ट डिसेंडिंग के द्वारा। ठीक है, और जो पोस्टीरियर ये क्या है, पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर रमी है, वो सप्लाई होता है posterior inferior part of interventricular septum. मतलब देखिए ये मेनली दो पार्ट में डिवाइड हुआ, एंटीरियर सेप्टम और posterior inferior septum. Anterior superior जो सप्लाई होता है वो लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी के द्वारा सप्लाई होता है, और जो ये नीचे वाला क्या है, पोस्टीरियर इंफीरियर पार्ट है, वो राइट कोरोनरी आर्टरी के द्वारा सप्लाई होता है। यहाँ तक समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब क्या कह रहा है, जो सरकमफ्लेक्स ब्रांच है लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी का, उसमें मेनली आर्टेरियल या वेंट्रिकल रमी सप्लाई करता है आर्ट्रियम को और वेंट्रिकल को। तो एसे नोडल आर्टरी क्या करता है, तो एसे नोडल आर्टरी किसके द्वारा किया जाता है, तो किया जाता है राइट कोरोनरी आर्टरी के द्वारा। लेफ्ट में मार्जिनल आर्टरी किसके द्वारा किया जाता है, तो सरकमफ्लेक्स के द्वारा। और ये क्या करता है ना, अगर ये लेफ्ट बॉर्डर ऑफ हार्ट के अलोंग चल रहा है तो इसको ऑब्ट्यूस, याद रखिएगा ऑब्ट्यूज मार्जिनल आर्टरी भी कहते हैं। कौन सा, ऑब्ट्यूस मार्जिनल आर्टरी कहते हैं। और स्टार्टिंग में पढ़ा था ना कि राइट मार्जिनल आर्टरी को क्या कहते थे, तो एक्यूट मार्जिनल आर्टरी कहते थे। और जो लेफ्ट मार्जिनल आर्टरी है इसको ऑब्ट्यूस मार्जिनल आर्टरी कहते हैं। ये मेनली एपेक्स ऑफ हार्ट के तुवा, के तरफ रहता है और ये यूज होता है बाईपास ग्राफ्टिंग में। याद रखिएगा, पूछ सकता है कि एक्यूट और ऑब्ट्यूस मार्जिनल आर्टरी किसको कहते हैं। अब चलते हैं कोरोनरी डोमिनेंस में जाते हैं। तो कोरोनरी डोमिनेंस में लिए दो तरह का होता है, राइट कोरोनरी डोमिनेंस और लेफ्ट कोरोनरी डोमिनेंस। कहने का क्या मतलब है, चलिए इंट्रावेंट्रिकुलर सेप्टम देखते हैं। तो इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम में ऊपर में क्या था, एंटीरियर सुपीरियर, नीचे में था पोस्टीरियर इंफीरियर। तो एंटीरियर सुपीरियर लेफ्ट से और ये पोस्टीरियर इंफीरियर राइट से सप्लाई होता था, ठीक है। तो इसको कहेंगे राइट कोरोनरी डोमिनेंस। लेकिन अगर पोस्टीरियर इंफीरियर लेफ्ट कोरोनरी से सप्लाई हो, और यदि एंटीरियर सुपीरियर लेफ्ट कोरोनरी से हो रहा है, लेकिन अगर पोस्टीरियर इंफीरियर भी लेफ्ट कोरोनरी से डायग्नोसिस होगा, मतलब उस ब्लड सप्लाई होगा, तो उसको लेफ्ट कोरोनरी डोमिनेंस कहेंगे। यहाँ तक समझने में प्रॉब्लम नहीं है। मेनली ये जो लेफ्ट कोरोनरी डोमिनेंस होता है वो बहुत ही खतरनाक होता है। क्यों? क्योंकि दोनों ऊपर और नीचे वाला पार्ट दोनों लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी से सप्लाई हो रहा है। लेकिन अगर राइट कोरोनरी डोमिनेंस रहे तो अगर ब्लॉकेज हुआ लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी में तो ब्लड मिल सकता है राइट कोरोनरी से, या ब्लॉकेज हुआ राइट कोरोनरी आर्टरी में तो ब्लड मिल सकता है लेफ्ट कोरोनरी से। लेकिन यहाँ पर अगर एक ब्लॉकेज हुआ तो दोनों को क्या हो जाएगा, ब्लड सप्लाई मिलना बंद हो जाएगा। तो ये ज़्यादा डेंजरस होता है।
ठीक है, एक होता है टर्म कोडोमिनेंस। अभी तक हम डोमिनेंस पढ़े थे, अब को डोमिनेंस। इसका मतलब क्या होता है कि जो ब्रांच होता है both right and left interventricular septum, वो क्या होता है, दोनों ब्रांचेस से आता है। मतलब कि ये जो राइट, ये जो पोस्टीरियर इंफीरियर है, इसमें राइट कोरोनरी आर्टरी भी रहेगा और लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी भी रहेगा। इसका मतलब कि ये सेफेस्ट पाथ है। ठीक है, एनास्टोमोटिक आर्टरी की बात करते हैं तो एनास्टोमोटिक आर्टरी में आप देखिएगा ना कि एनाटॉमिकली तो कोई भी पाथ मिला हुआ नहीं है, लेकिन फंक्शनली इसका इंद है। ठीक है, तो पहला जो होता है उसको कहते हैं right coronary sinus, sorry right conus artery. आपको याद होगा हमने पढ़ाया था राइट कोनस आर्टरी इनफंडिबुलम के नीचे जो ब्लड सप्लाई करता है, ठीक है, और लेफ्ट कोनस आर्टरी, ये दोनों क्या होता है, एनेस्टोमोइज करता है। ठीक है, और एक स्ट्रक्चर बनाता है नेकलेस की तरह। इस स्ट्रक्चर के जो जहाँ पर ये एनेस्टोमोस मतलब मिलता है उसको कहते हैं एनुलस ऑफ व्यूसेंस। क्या? एनुलस ऑफ व्यूसेंस, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, अब दूसरा जो एनेस्टोमोसिस है वो होता है इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम में। मतलब कि इसमें क्या होगा, कौन कौन सा होगा, तो सेप्टल रेमी जो कमी आता है कहाँ से, लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग से, और पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ब्रांच एक दोनों में क्या हो गए, एनेस्टोमोस होंगे। अब तीसरा एनेस्टोमोसिस कहाँ होता है, तो राइट कोरोनरी आर्टरी एनेस्टोमाइज करके लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी के साथ, ताकि वो क्रॉस ना कर सके, और इसको क्या कहा जाता है, क्रस ऑफ the heart कहा जाता है, जो मेनली लेफ्ट साइड में प्रेजेंट होता है। क्रस ऑफ the heart कहने का क्या मतलब है, जो पोस्टीरियर एस्पेक्ट है वो inter arterial groove, interventricular groove और आर्टरियोवेंट्रिकुलर ग्रूव से मीट करता है। ठीक है, अब एक होता है कुजेल आर्टरी। कुजेल आर्टरी क्या होता है, तो जो आर्टरियल आर्टरी होता है ना, वो जब जाएगा किधर, प्रॉक्सिमल लेफ्ट सर्कमफ्लेक्स आर्टरी से जाके एनेस्टोमाइज करेगा किससे, तो डिजिटल राइट कोरोनरी आर्टरी से, तो उसी को कहेंगे कुजेल आर्टरी। ठीक है, अब थर्ड कोरोनरी आर्टरी क्या होता है, तो राइट कोनस आर्टरी के जगह पे क्या आएगा, राइट कोरोनरी आर्टरी आ जाएगा, जो मेनली अराइज होता है किसके द्वारा, एंटीरियर एओर्टिक साइनस के द्वारा। तो इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे थर्ड कोनस आर्टरी। ठीक है, यहाँ तक समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब क्या कह रहा है, जो लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी है वो मेनली लेफ्ट पोस्टीरियर एरोसा, एरोता से आता है, और ये अराइज करता है कहाँ पर, पल्मोनरी ट्रंक के पास। तब तो entire left coronary artery fill होगा वेनस ब्लड से, जिसके कारण क्या हो सकता है, वेंट्रिकुलर फेलुअर हो सकता है। ठीक है, left coronary, coronary artery mainly arise होता है एंटीरियर एरोटिक साइनस से, जिस जो मेनली अगर ज़्यादा दिन तक चले ना, नॉर्मल से ज़्यादा दिन तक, तो इसके कारण क्या हो जाएगा, ये जो लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी है ये पल्मोनरी अरोता, पल्मोनरी ट्रंक और अरोता के बीच में दब जाएंगे, जिसके कारण सडन ओकेजन होने का डर है और जिसके कारण डेथ हो सकता है। लेफ्ट सरकमफ्रेंस ये मेनली माइट्रल वाल्व से रन करता है और ये माइट्रल वाल्व सर्जरी के समय डैमेज होने का खतरा है। अगर ऑक्लूजन की बात करें तो most common left coronary artery का ऑक्लूजन कहाँ होता है? तो लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग में, और मेनली ये ज़्यादा कॉमन होता है मायोकार्डियल इन्फार्क्शन के समय और ये मेल में ज़्यादा देखा जाता है। सेकेंड राइट कोरोनरी आर्टरी की बात किया जाए तो सेकेंड राइट कोरोनरी आर्टरी कहाँ पर होता है? प्रॉक्सिमल वन थर्ड और डिजिटल सेकेंड थर्ड को ब्लड सप्लाई करता है। थर्ड लेफ्ट सरकमफ्रेंस आर्टरी, ठीक है, यहाँ यहाँ पे क्या होता है, मेनली ज़्यादा ऑक्लूजन होता है, लेकिन most common occlusion left coronary artery के लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग में होता है। समरी, राइट कोरोनरी से मेनली कौन कौन सा पार्ट, तो entire right atrium, most part of right ventricle, S A node, A V node, posterior inferior interventricular और सेप्टम। लेफ्ट कोरोनरी से most left ventricle, most left atrium, ventral two third of interventricular septum. Left anterior descending artery से anterior wall of left ventricle. Right bundle of branch में कौन सा होता है, तो लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी होता है। इसी के साथ हमारा ये ब्लड सप्लाई खत्म होता है। आशा है आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।